हेलो दोस्तों, Myastroguide में आपका स्वागत है। और आज के लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे सन फिंगर, या जिसे हम कहते हैं सूर्य की उंगली, या जिसे हम बोलते हैं रिंग फिंगर। इस फिंगर के बारे में आज हम बात करेंगे, पूरा डिटेल में डिस्कशन होगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें और अगर आप एक एक चीज को डिटेल में समझना चाहते हैं तो आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, नहीं तो आप वीडियो स्किप कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हमेशा की तरह बात करेंगे इसके बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, मतलब क्या चीजें हम इस रिंग फिंगर से देख के प्रेडिक्ट कर सकते हैं। दूसरी बात हम बोलते हैं कि इस फिंगर की लेंथ को लेकर के हम बात करेंगे, देन फ्लेक्सिबिलिटी को लेकर के बात करेंगे, और चौथा इसके जो फैलेंजेस हैं हमेशा की तरह, जैसे ये फैलेंज है पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, इनके बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले इसके बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स। तो देखिए ये जो रिंग फिंगर है सन की फिंगर है, इसलिए इसके सन क्या है, पावर है, पोजीशन है, ठीक है। तो पावर और पोजीशन देखनी हो तो हम यहां से देखते हैं, सरकार है सन, तो बेनिफिट फ्रॉम गवर्नमेंट्स अगर देखने हो, सरकार से क्या फायदा मिलेगा, तो हम यहां पे देखेंगे सरकारी नौकरी जिसमें आ जाती है, ठीक है। नेम एंड फेम यहां पे देखेंगे किसको कितना नेम और फेम मिलेगा। पॉलिटिकल सक्सेस वो भी हम बिल्कुल यहीं से देखते हैं। सोशल रिकॉग्निशन मतलब व्यक्ति को समाज में किस नजर से देखा जाएगा, कितना प्रतिष्ठित व्यक्ति होगा, कितना प्रतिष्ठित व्यक्ति होगा, कितना रिकॉग्निशन उसको सोसाइटी से मिलेगा, वो यहां से देखते हैं। गवर्नमेंट जॉब यहां से देखते हैं हम, वेल्थ हम यहां से देखते हैं, मनी जो है वो हम यहां से भी देखते हैं। तो इतनी सारी चीजें हम यहां इसको देख के प्रेडिक्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक एक करके। सबसे पहले बात करते हैं लेंथ ऑफ सन फिंगर। अगर जो सन फिंगर है वो इंडेक्स फिंगर से बड़ी है, देखिए इसका कंपैरिजन हमेशा इससे होता है, क्योंकि ये तो ऑब्वियस है इससे बड़ी होती है और ये ऑब्वियस है इससे छोटी होती है, ठीक है। तो इसका कंपैरिजन होगा इस जुपिटर वाली फिंगर से। अगर सन फिंगर इंडेक्स फिंगर से बड़ी है तो व्यक्ति क्या होगा, बुद्धिमान होगा, चतुर होगा, चालाक होगा, व्यक्ति धनी तथा यशस्वी होगा। व्यक्ति बड़ा शौकीन होता है, वो दूसरों पर रूल करने वाला होता है, ठीक है। दूसरों पे क्या करता है, रूल करता है, क्योंकि सन क्या है, रूलिंग प्लेनेट है, तो दूसरों पे ये रूल करता है और हमेशा जो है वो दूसरों की समझ और अपनी मेहनत, अपनी मेहनत और दूसरों की समझ क्या हो गया, जुपिटर। जुपिटर क्या है, एडवाइजरी है, ठीक है, ये विवेक है, दूसरे का ज्ञान है ये, ठीक है। अब इसके गुण इसमें एब्जॉर्ब हो जाएंगे क्योंकि ये बड़ा है, ठीक है। तो क्या होगा, दूसरे की समझ से और अपनी मेहनत से पैसा कमाने वाला होता है, मिलनसार होता है, क्योंकि सोशल इंटरेक्शन बड़ा जबरदस्त होता है ऐसे व्यक्ति का।
और अपनी लाइफ में निरंतर ग्रोथ करते हैं ऐसे व्यक्ति। व्यक्ति को बड़ा नेम और फेम मिलता है ऐसे व्यक्ति को जिसकी ये रिंग फिंगर बड़ी हो। अब देखिए क्या है कि सोशल इंटरेक्शंस, सोशल रिलेशनशिप बताती है ये फिंगर, और अगर लंबी है तो समाज में प्रतिष्ठा तो ऐसे व्यक्ति को मिलेगी, इसीलिए ऐसे व्यक्ति को राजनीति में बहुत सफलता मिलती है, ठीक है। और सरकार से भी हमेशा फायदा होता है, बड़ी पोजीशन पे होता है ऐसा व्यक्ति जिसकी ये फिंगर बड़ी होती है। अब बात करते हैं अगर सन फिंगर इंडेक्स फिंगर से छोटी है तो क्या होगा। अगर ये वाली फिंगर इस इंडेक्स फिंगर से छोटी है तो व्यक्ति हाईली एडुकेटेड होता है, ठीक है, क्योंकि अब एडुकेशन का यहाँ पे ज्यादा प्रभाव है। पहले इसकी एडवाइस ले रहा था, बट अब क्या है, हाईली एडुकेटेड होगा क्योंकि ये लंबी है, खुद एडुकेटेड होगा, ठीक है। बट उसकी एजुकेशन का फायदा जो है ज्यादा से ज्यादा दूसरे लोग उठाएंगे। अगर ये लंबा होगा तो उसकी एजुकेशन जितनी होगी उसका फायदा क्या होगा, दूसरे लोग उठाएंगे। ऊंची पोजीशन तो देगा सूर्य, लेकिन हमेशा दूसरों को ज्यादा फायदा होगा। ऐसे व्यक्ति की एडवाइस लेकर दूसरे व्यक्ति जो है ग्रोथ करते हैं। ऐसे व्यक्ति एक अच्छा एडवाइजर, एक अच्छा कोच बनता है। ऐसे व्यक्ति में बड़े मतलब बहुत ही इंटेलेक्चुअल होते हैं और इनका मशवरा जो है लोगों की दवाई की तरह काम करता है लोगों के लिए, जिसकी ये वाली फिंगर इससे बड़ी होती है। अब बात कर लेते हैं तीसरी, अगर सन फिंगर और इंडेक्स फिंगर ये दोनों आपस में बराबर है तो क्या होगा। देखिए इस बारे में Palmistry में ना बहुत मतभेद हैं, बहुत अलग-अलग लोगों के अलग व्यू हैं। कई लोगों का मानना है कि व्यक्ति बहुत एम्बिशियस नहीं होते, अगर ये दोनों बराबर हैं तो व्यक्ति बहुत एम्बिशियस नहीं होते, अतः वो एक साधारण लाइफ जीते हैं, उन्हें बैलेंस लाइफ जीने में मजा आता है। ये तो कंफर्म है कि बैलेंस लाइफ जिएंगे, ठीक है, बट इनके अपने अपने मीनिंग है बैलेंस लाइफ जीने का। बैलेंस लाइफ जीने का मतलब ये नहीं है कि एक व्यक्ति जो है उसके पास उसी पे बरकरार रहेगा, नहीं। बैलेंस लाइफ जीने का मतलब यह है कि रिस्क टेकिंग कैपेसिटी ऐसे व्यक्ति की उतनी ज्यादा नहीं होगी, तो इसलिए वो कोई भी कदम रखेगा ना सोच समझ कर रखेगा। तो ये मतभेद है डिफरेंट डिफरेंट, अ, बुक्स में जो इसमें दिया हुआ है। ऐसे व्यक्ति रिस्क नहीं लेते हैं, वे इस थ्योरी पर जीते हैं कि व्यक्ति को सब कुछ अपनी किस्मत से मिलता है, मतलब किस्मत से ज्यादा कुछ नहीं मिलता, चाहे जितने भी हाथ पांव मार लो। ऐसा कुछ पामिस्ट जो है वो मानते हैं कि कुछ पामिस्ट ये बोलते हैं कि व्यक्ति अगर अमीर परिवार में है तो वो अपने उस अमीर वाले परिवार के स्टेटस को मेंटेन करता है, और अगर कोई गरीब परिवार में जन्म लेता है तो वो गरीबी वाले स्टेटस को मेंटेन करता है। कई लोग ऐसा मानते हैं, लेकिन जो प्रैक्टिकली मैंने देखा है ऐसे लोग बैलेंस्ड होते हैं, बहुत ज्यादा एक एक कदम सोच समझ के रखते हैं, इसीलिए ऐसे लोगों को कभी भी लॉस नहीं होता। बहुत कम चांसेस होते हैं ऐसे लोगों को कि लॉस नहीं होता, लेकिन सडन राइज भी नहीं करते, ग्रेजुअली राइज करते हैं अपनी लाइफ में, धीरे धीरे एक एक करके राइज करते हैं। बहुत ज्यादा रिस्क टेकिंग कैपेसिटी ऐसे लोगों की नहीं होती है, ये प्रैक्टिकली देखा गया है। तथा ऐसे व्यक्ति एक अच्छा मकाम हासिल करते हैं। एज का जो सेकंड हिस्सा होता है, मतलब पहले धीरे धीरे ग्रो करेंगे तो ऑब्वियस है उनको टाइम लगेगा, और जैसे जैसे उनकी एज ग्रो होती है ऐसे वैसे वो लोग तरक्की करते हैं।
अब हम बात करते हैं सन फिंगर की फ्लेक्सिबिलिटी, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि यदि सन फिंगर बिल्कुल सीधी खड़ी है और बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट है, ना इसका बैंड जो है ना झुकाव इस तरफ है लिटिल फिंगर की तरफ, ना इस तरफ है, कहीं भी नहीं है, तो इसे बहुत अच्छा माना गया है ऐसे व्यक्ति को। और साथ में अगर आपके हाथ में सूर्य रेखा भी है तो समझो कि यार सोने पे सुहागा है। ऐसा व्यक्ति किसी भी फील्ड में, किसी ना किसी एक फील्ड में एक्सपर्टीज होता है, उस फील्ड का वो मास्टर होता है। ऐसा व्यक्ति जिस काम में हाथ डालता है ना उसमें उसको सफलता मिलती है। ऐसे व्यक्ति का कॉन्फिडेंस अलग लेवल का होता है। ऐसे व्यक्ति में किसी भी कार्य को करने का एक अलग ही एक्साइटमेंट होता है और ऐसा व्यक्ति अपनी ग्रोथ के लिए लगातार जो है वो काम करता रहता है। इसको बहुत ही अच्छा माना गया है या अगर स्ट्रेट रहती है तो। अब अगर बात करते हैं, अगर ये सन फिंगर जो है ये सैटर्न की ओर झुकी हुई हो, इस तरफ इसका बैंड हो हल्का सा इस फिंगर की तरफ, बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता है, क्योंकि सॉरी सन और सैटर्न आपस में एनिमीज हैं, पिता पुत्र का रिलेशनशिप है, दोनों का वैचारिक मतभेद है। अब देखिए फर्क क्या है दोनों में, होगा क्या, ऐसा व्यक्ति क्या होगा, सुस्त हो जाएगा, क्योंकि शनि जो है सुस्ती करवा देगा उसको, सुस्त हो जाएगा वो व्यक्ति, बहुत आलसी बन जाता है। ऐसा व्यक्ति को दूसरों का अहित करना, मतलब दूसरे का बुरा करने से उन लोगों को थोड़ा सा डर नहीं लगता, ठीक है, बहुत ज्यादा नेगेटिवली मत ले लेना, बट होता है ऐसे व्यक्ति। ऐसा व्यक्ति कई बार जो है ना गलत काम करके अपयश कमाता है, मतलब कुछ ऐसा गलत काम कर लेगा, मतलब कोई भी चीज, कई बार तो चोरी पे भी उतर आता है ऐसा व्यक्ति। चोरी जरूरी नहीं है कि डाका डालना होता है, चोरी का मतलब आप, आप अगर रिश्वत लेते हो, ब्राइब लेते हो तो वो भी चोरी है, क्योंकि सरकार है सूर्य और वहां पे सरकारी पद पे अगर आप ब्राइब वगैरह लेते हो उसको इंडिकेट करता है। और अगर सूर्य की उंगली पर, मतलब इस रिंग फिंगर पे, सन फिंगर पे कोई अशुभ चिन्ह भी हो तो व्यक्ति जो है आत्महत्या भी कर लेता है गुस्से में आकर के, ठीक है, और दूसरों की जान लेने पे उतारू हो जाता है, मतलब बहुत, उसमें एंगर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, चालाकी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। अब बात करते हैं यदि सन फिंगर का जो बैंड है, झुकाव है, वो इस फिंगर यानी कि जो मरकरी की फिंगर हो जाए तो उससे क्या होता है, तो इसे बहुत ही अच्छा माना जाता है Palmistry में। ऐसा व्यक्ति एक बड़ा लेखक, कवि, कलाकार, चित्रकार या दस्तकार होगा। यहां पे क्या है, पैसा है, सॉरी यहां पे है समझ, यहां पे क्या है, पैसा है, यहां पे मेहनत है, ये बिजनेस है। तो ऐसा व्यक्ति जो है वो क्या होगा, लेखक होगा, आर्टिस्टिक नेचर होगा, व्यापारी होगा, दस्तकार हो सकता है। ऐसे व्यक्ति का कि धार्मिक विषयों पे बड़ी रुचि होती है और सफलता भी मिलती है। ऐसे लोग एक अच्छे टीचर होते हैं, कंसल्टेंट बनते हैं ऐसे व्यक्ति।
धनी तथा अनेक प्रकार की संपत्तियों के मालिक होते हैं। मतलब एक तो फ्रेंड है सन और मरकरी, और अगर इसका झुकाव इस तरफ हो जाए तो आप समझो सोने में सुहागा। व्यक्ति बहुत पैसा कमाता है, अपनी सोच समझ से पैसा कमाता है, व्यक्ति अपनी कला से पैसा कमाता है, ठीक है। और ऐसा व्यक्ति धनी और अनेक संपत्ति, मतलब उसके पास बहुत सारी संपत्तियां होती हैं, ऐसा बोला गया है। अब हम बात करते हैं फैलेंजिस के बारे में, ठीक है। फर्स्ट फैलेंज हमेशा की तरह, सेकंड फैलेंज ये वाला, थर्ड फैलेंज ये वाला, ठीक है जी। तो देखिए फैलेंजेस में बात करते हैं, अगर सन फिंगर का फर्स्ट फैलेंज जो है लंबा है, विस्तृत है, तो व्यक्ति बहुत बड़ा कलाकार। फिफ्थ हाउस में बार बार कह रहा हूं, सूर्य क्या है, एक कला भी है, तो बहुत बड़ा कलाकार, बहुत बड़ा चित्रकार बनता है। उसमें अनेक साइंटिफिक इन्वेंशन करने की क्षमता होती है, एक्सपेरिमेंट करने की क्षमता होती है। ऐसा व्यक्ति किसी भी कार्य को बड़े ही टेक्निकल वे में करता है, बहुत ही टेक्निकल वे होगा, कम पढ़ा लिखा भी होगा, बड़े टेक्निकल वे में काम करेगा वो। ऐसे लोग बड़े सिस्टमेटिक और व्यवस्थित होते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं, यदि इसका ये सेकंड वाला पूर्व बड़ा हो, ये वाला फैलेंज जो है बाकी दो से बड़ा हो, तो क्या रिजल्ट आते हैं? तो ऐसा मनुष्य धन कमाता है तथा उसका व्यय भी करता है। मतलब ऐसे व्यक्ति सिर्फ कमाने में नहीं, जिसका ये फैलेंज बड़ा हो तो वो व्यक्ति जितना पैसा कमाता है ना, उतना खर्च करने में भी उसको मजा आता है। मतलब कमाने का भी उसको वो होता है, तरीका होता है, और खर्च करने का भी तरीका होता है। मतलब खुले में कमाएगा भी, खुले में खाएगा भी। ऐसा व्यक्ति कमाने तथा खर्च करने दोनों चीजों का आनंद लेता है। लोग उसे ऐसे व्यक्ति को आदर की दृष्टि से देखते हैं। क्यों नहीं देखेंगे भाई, जो व्यक्ति कमाएगा भी, लोगों को भी खिलाएगा, खर्च भी करेगा पैसा, लोग उसकी रिस्पेक्ट तो करेंगे। बुद्धि के बड़े तीव्र होते हैं, बहुत ही इंटेलिजेंट होते हैं। ऐसे व्यक्ति में किसी भी प्रकार का व्यापार करने का गुण विद्यमान होता है ऐसे व्यक्ति में, इसीलिए और ये लोग जो है ना पढ़ने लिखने में बहुत चतुर होते हैं, इसीलिए सर्विस या ऐसी इंडस्ट्री जहां पे सर्विसेज दी जाती हैं, जहां पे इंटेलिजेंस का प्रयोग होता है, ठीक है, उसमें कंसल्टेंट हो गए, प्रोफेशनल हो गए, उनको अधिक सफलता मिलती है। अब बात करते हैं ये थर्ड वाला फैलेंज अगर किसी का इन दो से ऊपर वालों से बड़ा हो तो क्या होता है कि ऐसा व्यक्ति क्या होगा ना, अब उसमें अब गुण ज्यादा आ जाएंगे, मतलब बनावटी करेगा, जो भी चीज करेगा बनावटी करेगा, शौक बड़े बड़े रखेगा लेकिन एग्जीक्यूशन बिल्कुल नहीं होगा। तथा तो बड़ी ठाठ बाट से राजाओं की तरह अपना जीवन व्यतीत करना चाहेगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो राजाओं की तरह जीवन व्यतीत करेगा, वो करना चाहेगा, लेकिन उसके अंदर एग्जीक्यूशन की प्रॉब्लम सबसे बड़ी होगी। उसमें काम करने की क्षमता जो है वो कम होगी, सपने बड़े देखेगा, डींगे बड़ी बड़ी मारेगा, लेकिन उसमें वो काम करने की क्षमता उतनी नहीं होगी। तो ये था हमारा सन फिंगर के बारे में पूरा का पूरा डिटेल्ड डिस्कशन। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, कुछ भी अगर आपने इसका है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें, और किसी की फिंगर का आप जो है वो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो कि आपके क्या करेक्टरिस्टिक्स आते हैं, कितना मैच करता है। Thank you.